लास्ट एपिसोड में देखे थे सोंगी नहजी का स्कार्फ लेके बोलती है मेरे पे सूट कर रहा है ना। Inspector koo गुस्से में पूछती है क्या तुमने नहजी को मार दी। सोंगी चीफ योंग को बोलती है कि मुझे लोगों को मारना है बट साफ सफाई नहीं करना, इसलिए वो चीफ योंग के साथ काम करना चाहती है एंड वो चीफ योंग भी रेडी हो जाती है। Inspector koo भागती है नहजी को देखने के लिए। चीफ योंग के चमचे Inspector koo को पकड़ लेते हैं एंड वहाँ सेंटा और गिंग्स Inspector koo को ढूंढते हैं। फिर सीसीटीवी में देखते हैं कि सुबह अकेले ही निकली थी एंड वहाँ मिस्टर किम Inspector koo को एक कंटेनर में रख के फेंक देता है एंड वो सीधा कचरे में जाके गिरती है। बेचारी खुद को वहाँ पाके बहुत परेशान रहती है कि करे क्या। एंड ये दोनों उसकी लोकेशन डिटेक्ट करके ढूंढते हैं तो वो लोग को उसका शू मिलता है जिसमें ट्रांसमीटर होता है। एंड यहाँ Inspector koo सीढ़ी देखती है तो पूरी कोशिश करके जाती है बट सीढ़ी टूट जाती है और वो गिर जाती है। वहाँ चीफ योंग सोंगी को एक घर देती है रहने के लिए जो पूरा पैक रहता है एंड हर जगह कैमरा होता है और उसकी देख रेख ये माली करता है। सोंगी बाहर निकलने का ढूंढती है बट हर जगह बंद रहता है। फिर ट्राई भी करती है ऊपर छलांग मारने का बट करंट लगता है तो वो भी गिर जाती है। चीफ योंग ने उसे घर जैसे जेल में बंद रखी है। बेचारी Inspector koo कचरे में रहती है, बहुत गहरा रिश्ता जो है उसका कचरे से, इसलिए बेचारा सेंटा भी उसे कचरों में ढूंढता है। अगले दिन चीफ योंग अपने दोनों बेटे के साथ किमची बनाते हैं, सारे रिपोर्टर के सामने सोशल वर्क करते हैं। तभी हेंटे मतलब उसका छोटा बेटा एक लड़की को किमची खिलाता है तो सेंटे मतलब उसका बड़े बेटे की जल जाती है। फिर चीफ योंग हेंटे को लेके अंदर जाती है और उसका मुंह किमची में डुबा के बोलती है सेंटे का कैंपेन बिगाड़ो मत, और उसे ले जाने बोलती है। फिर चीफ योंग जाके सोंगी से मिलती है। सोंगी Inspector koo के बारे में पूछती है तो वो बोलती है उसका टेंशन मत लो, बस अपनी लाइफ अच्छे से जियो। वो बोलती है हाँ एकदम अच्छे से जी रही हूँ। फिर वो बोलती कि एक बहुत बुरा आदमी है जो लड़कियों को बेचता है, तुम्हें उसको मारना होगा। फिर वो आदमी लिफ्ट में जाता है जहाँ सोंगी बलून लेके जाती है, एक एक बलून फोड़ती है जिससे पाउडर निकलता है और वो मर जाता है। वहाँ Inspector koo उठ के फिर से कोशिश करती है निकलने का, नेट का रस्सी बना के चढ़ती है, फिर सीढ़ी की हेल्प से ऊपर जाती है। सुबह से रात हो जाती है उसको ऊपर जाने में। फिर उसे ऊपर वो लोग बचा लेते हैं। वो नजी को जिंदा देख के बहुत खुश रहती है। फिर बोलती है कि वो लोग को सोचने देते हैं कि मैं मर गई हूँ। फिर नजी से के के बारे में पूछती है, वो बताती है उस दिन उसको मारने आई थी के। तब जाके नजी ने उसे चीफ योंग के बारे में बता दी सब। बट सोंगी को ये नहीं समझता कि चीफ योंग उसको क्यों पकड़ना चाहती है। फिर नजी की बेटी की धमकी दे के बोलती है कि ये सब सीक्रेट रखना। गिंगसी बोलता है टेंशन मत लो, के सिर्फ उसको ही मारती है जिसने कोई पाप किया हो। नहजी को बहुत पछतावा होता है कि उसने चीफ योंग के साथ काम की। Inspector koo बोलती है चलो पहले पता करते हैं कि चाहती क्या है।
तभी गिंसू बताता है कि जो टैटू उसने किनवॉक के हाथ में देखा था वो सेम टैटू उसने लीजुन के हाथ में भी देखा है। एंड लीजुन वही रहता है जिसको किम ग्यूमिन और उसके साथी ने मिल के शिप में मार दिए थे उसको पानी में डुबा के। फिर उसके मोबाइल में किनवॉक का नंबर भी मिलता है। तो गिंगसू उसकी कंपनी में जाके पूछताछ करता है, देहू से भी पूछताछ करता है, बट वो सही से जवाब नहीं देता। वहाँ केन वॉक बहुत गम में रहता है देहू के ब्रेकअप के बाद। ये दोनों उसके घर में जाके देखते हैं कि वो पाउडर खा के बेहोश पड़ा है। फिर उसे मछली के जाले जैसा फंसा लेते हैं। वह नजी अपनी फैमिली के साथ सेंगटे के वोट के लिए शूटिंग करती है। फिर नजी हेंटे के बारे में पूछती है तो सेंगटे और चीफ योंग दोनों गुस्सा हो जाते हैं। फिर चीफ योंग Inspector koo के बारे में पूछती है तो वो बोलती है कि बहुत दिन से नहीं मिली हूँ। यहाँ केन वॉक होश में आता है तो देखता है कि उसको बांधे हुए हैं। Inspector koo पूछती है कि लीजुन का मर्डर कौन किया, तुम लोगों को कैसे मालूम पड़ा? तो वो बताता है कि कहीं भी सीसीटीवी फुटेज नहीं मिला, हर जगह का सीसीटीवी मिटा दिए थे, बट हम लोग ढूंढते ढूंढते एक एक को मार दिए और कोई सबूत भी नहीं छोड़े। Inspector koo फिर बताती है कि के ने अभी बड़ा आदमी दोस्त बना ली है, इसलिए वो या फिर उसके नए दोस्त कभी भी आ सकते हैं तुम्हें मारने के लिए, इसलिए सावधान रहो, हो सकता है तुम्हारे घर को आग लगा दे या फिर कोई बॉम्ब भेज दे। इतना बोल के उसे छोड़ देते हैं। वहाँ सॉन्ग ही मिस्टर किम को बॉम्ब फोड़ के बताती है और बोलती है नेक्स्ट टारगेट में काम आएगा। एंड वहाँ केन वो घर जाके देखता है कि एक बड़ा सा बॉक्स आया है और वो हिलता रहता है, तो वो डर के मारे गिंसू को गले लगा लेता है कि बॉम्ब तो नहीं है उसमें। ये तीनों की फटती रहती है एंड उधर Inspector koo बहादुरी से वो खोलती है, देखते हैं कि उसमें बॉडी है किसी की। एंड यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है।
नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए Channel को Subscribe ज़रूर करें और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन करें। हम मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में। Bye, take care.